तो हम लोगों ने श्ट्रीक साफ एलो ओवर ड्रैव वाल तक की रीडिंग कर लिया था उसके आगे आज हम लोग नेक्स्ट पैसिज की रीडिंग करेंगे एक इस्टेशन पर लोगों से बात करने का सिलसिला एक इस्टेशन पर लोगों से बात करने का मेरा सिलसिला interrupted हो गया, रुख गया, बाधित हो गया as soon as I lighted मैं जैसे ही उत्रा as soon as I lighted मैं जैसे ही उत्रा a group of young children gathered around me एक नव युवक कों की एक नव युवक बच्चों की टोली ने मुझे घेर लिया जैसे ही मैं उत्रा एक नव युवक बच्चों की टोली ने मुझे घेर लिया they were selling baskets hand woven they were selling baskets hand woven वे हाच से बनी हुई टोक्रियां बेंच रहे थे read baskets with simple designs and pattern वे साधारन आतकृतियों और रूप रेखाओं की हाथ की बुनी हुई सरकंडों की टोक्रियां बेंच रहे थे they held the baskets high shouting words वे चिलाते हुए अपनी टोक्रियों को ऊपर उठाए हुए थे they held the baskets high shouting words वे चिलाते हुए टोक्रियों को ऊपर उठाए हुए थे I did not know but conveying unmistakably their desire मैं उनकी भासा तो नहीं समझ पाता था लेकिन मैं उनकी इच्छा अच्छी तरह समझ पाता था कि अर्थात कुछ चिला रहे हैं टोक्री उठाए हैं मतलब बेच रहे हैं उनकी language तो नहीं समझ पा रहा था लेकिन मैं उनकी इच्छाओं को जरूर समझ पा रहा था these were refugee children जैसा कि पता है आपको refugee में सरनार्थी होता है ये सरनार्थी बच्चे थे these were refugee children ये सरनार्थी बच्चे थे when partition between India and Pakistan was decreed जब भारत और पाकिस्तान का बटवारा हुआ जब भारत और पाकिस्तान का बटवारा हुआ तो हैंडेट साब थाउजिंड साफ प्यूपिल पुल्ड अप दियर रूट्स तो हजारों लोगों ने अपने निवास स्थान को छोड़ दीया जब भारत और पाकिस्तान का बटवारा हुआ तो हजारों लोगों ने अपने निवास स्थानों को छोड़ा and changed their residence और अपने निवास इस्तलों को बदल दिया 9 million people left Pakistan 90,000,000 लोगों ने पाकिस्तान छोड़ा 9 million people left Pakistan 90,000,000 लोगों ने पाकिस्तान छोड़ दिया and came to India और भारत आ गए 90,000,000 लोगों ने पाकिस्तान छोड़ा और भारत आये क्यों आये driving by the fear of religious pantanage धर्मान्धता के कारण धर्मान्धता के क्योंकि जवर जैस्ती धर्म परिवर्तन हो रहे थे धर्मान्धता के कारण 90,000,000 लोगों पाकिस्तान छोड़ करके भारत आ गए they were poor people to start with जब उन्होंने अपनी यात्रा शुरू की थी वे गरीब बेक्ती थे दे वर पूरर वे और गरीब होती चले गए जब उन्होंने अपनी लंबी ट्रेक को सुरू किया प्रेक मतलब दुर्गम पहाडी यात्रा जब उन्होंने अपनी दुर्गम पहाडी यात्रा को सुरू किया तो वे और गरीब होती चले गए फार आल दे कुड कैरी वे जो कुछ भी अपने साथ ला सके वी अगर अपने कुछ ला पाय थे सुन दे वर आउट आफ फूर जल्दी ही उनका भोजन समाब्त हो गया A few days after they started, they began to fall by the wayside from the weakness of hunger and died where they fell. यात्रा सुरू करने के कुछ ही दिनों बाद, वे भूख की कमजोरी के कारण रास्ते पे गिरने लगे, वे भूख की कमजोरी के वज़े से रास्ते में गिरने लगे, और जहां गिरे, जहां गिरे वहीं उनका अंत हो गया, इस वसुंधरा में जो भूख प्यास से गिरा, वो दुबारा उठ नहीं पाया. दा सेलिंग, दा चिल्डरेन सेलिंग बास्केट्स वर संस एंड डार्टर्स आप दीज रिफ्यूजीच, तोक्रियां बेचते हुए बच्चे, इन्हीं सरनार्थियों के पुत्र और पुत्रियां थे, तोक्रियां बेचते हुए बच्चे, इन्हीं सरनार्थियों के पुत्र और पुत्रियां थे, सेटिंग अप इस्टाल्स, छोटी-छोटी दुकान खोल लिया था, छोटी-छोटी दुकाने खोल रखी थी, और साधारन वस्त्मों से बनी हुई, चीजों की छोटी-छोटी दुकाने खोल रखी थी, ट्राइंग टू मेक ए लिविंग इन मार्केट्स और बाजारों में अपनी जीविका कमाने की कोशिस कर रहे थे आल्रेडी ओवर क्राउड़ेड जो बाजार पहले से ही भीड भाड़ वाले थे वे कपड़े और घास के छपरों में रहते थे देट लाइंड दा इस्ट्रीट्स जो गलियों में कतार से लगी हुए थे बनी हुई थी दा पीजेंट्स एमांग दीज रिफिउजीच इन सरणार्थियों के बीच में जो क्रसक थे पीजेंट्स से किसान थे इन लोगों के बीच जो सरणार्थियों के बीच जो क्रसक थे उनकी वार्सिक आए बहुत ही कम थी और उन्होंने अपने आपको उस आए पर आदी कर लिया था जो की एक वर्स में एक सो डालर से जादा नहीं थी आउस्टन एक सो डालर से जादा नहीं थी वो तीस सेंट होती है और लेस देन टू डालर से बीच एक सबता है में दो डालर से कम देर इज वन मील एक डे एक दिन का जो भोजन था एन ओनियन एक प्याच ए पीस आप ब्रेड रोटी का एक टुकड़ा ए बावला पल्स बिद मिल्क दूस से दूस के साथ एक दाल का कटूरा परहेफ्स ए बिट आप गोड़चीट सायद थोड़ा सा थोड़ा सा बकरी का पनीर, नो टी, नो काफी, नो फैट, नो स्वीट, नो मीट, ना ही चाय, ना काफी, ना वसा, ना मिठाई, ना कोई मान से $100 a year is not $2 a week, $100 a year, एक वर्स में $100, जो की एक सब्ताह में $2 से जादा नहीं पड़ता, यट, इवें देट, इसमाल एमाउंट इज हार टू अर्न बाई सेलिंग बास्केट्स, फिर भी प्राया, छोटी-छोटी जो एमाउंट है, उनकी बचत है, वो छोटी-छोटी टोक्रियों को बेच के कमाना बहुत ही मुश्किल था, टू पीपिल लोगों के बीच, टू पूर गरीब लोगों के बीच, टू बाई देम, क्योंकि वो उनको खरीद नहीं सकते थे, इसमें कोई संदेह नहीं था कि ये बच्चे, ये छोटे-छोटे बच्चे, मेरे उपर टिड्डियों की तरह कूद पड़े, इसमें कोई सक नहीं था, कोई संदेह नहीं था कि ये छोटे-छोटे बच्चे, मेरे उपर टिड्डियों की तरह कूद पड़े, क्योंकि बाजार में जितने भी लोगों को उन्होंने देखा था, उनके बीच मैं नहीं संदेह, नहीं संदेह एक अमेरिकन भिक्टी था, नहीं संदेह मैं अमेरिकन भिक्टी था,